हेलो एवरीवन, तो आज है सेवेंथ ऑफ जनवरी और इस सेशन में the Hindu editorial का vocabulary कवर करते हैं। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। यह हमारा सोशल मीडिया है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाके जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। तो आइए देखते हैं आज का वर्ड क्या रहने वाला है। फर्स्ट वर्ड है मोट। अगर मोट की बात करें तो एक नाउन है। मोट यहाँ पे क्या है, एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है a deep wide channel that was dug around a castle etcetera and filled with water to make it more difficult for enemies to attack. तो जो देखिए, जो कैस्टल वगैरह होते थे, जो किला वगैरह होता था पहले, उसके साइड में क्या किया जाता था, गड्ढा खोद के उसमें पानी डाल दिया जाता था, जिसको मोट बोला जाता है। वो इसलिए किया जाता था कि ताकि उस पर दुश्मन आसानी से क्या करे, वार ना कर पाए, अटैक नहीं कर पाए, क्योंकि बीच में पानी रहेगा तो उसको वहाँ पे पहुँचने में टाइम लगेगा, तो इसलिए वैसा किया जाता था। तो उसको क्या बोला जाता है, मोट बोला जाता है, यानी कि खाई। क्या बोला जाता है हिंदी में, खाई बोला जाता है। अगर इसके सिनोनिम्स की बात करें तो डीच, ट्रेंच, फोस या फिर कैनल, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है बुल व्हिप। बुल व्हिप की बात करें तो एक नाउन है। बुल व्हिप क्या है, यहाँ पे एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है लॉन्ग लेदर व्हिप। इसका मीनिंग क्या होता है, ए लॉन्ग लेदर व्हिप, यानी कि लेदर का जो व्हिप होता है, चाबुक, आप देखे होंगे जो हॉर्स राइडिंग वगैरह करते हैं तो इस तरह का हाथ में लगे हुए रहते हैं, जिसको क्या बोला जाता है, चाबुक बोला जाता है। तो जो लंबा होता है उसको बुल व्हिप बोला जाता है, यानी कि lash whip, scourge, horse whip, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो वर्ड क्या हो गया, बुल व्हिप, जो एक नाउन है जिसका मीनिंग चाबुक होता है, लैश व्हिप, स्कॉर्ज या फिर हॉर्स व्हिप इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। थर्ड वर्ड की बात करें तो थर्ड वर्ड क्या है, आउटरीच। आउटरीच यहाँ पे एक नाउन है, जो आउटरीच यहाँ पे क्या है, एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है a strong feeling of shock and anger, यानी कि गुस्से वाला या शॉक्ड वाला जो फीलिंग होता है उसको आउटरेज बोलेंगे, यानी कि आक्रोश। जैसे आप यहाँ पे पिक्चर में देख सकते हैं कि ये जो लड़की है काफ़ी ज़्यादा क्या है, आक्रोशित नजर आ रही है, काफ़ी गुस्से में आ रही है और चिल्ला रही है किसी मतलब ऑनलाइन मीटिंग में। तो आउटरेज क्या हो गया, एक नाउन हो गया जिसका मीनिंग क्या होता है कि आक्रोश या गुस्सा, अफ्रॉन्ट, फरी, ऑफेंड या इंसल्ट इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। अगला वर्ड है मॉकिंग। मॉकिंग की बात करें तो एक एडजेक्टिव है। मॉकिंग यहाँ पे एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है showing that you think somebody something is silly, मतलब ये दिखाना कि आप सोच रहे हैं कि कोई क्या है, सिली है, यानी कि मूर्ख है, यानी कि आप उसका क्या कर रहे हैं, मजाक उड़ा रहे हैं। अगर आप किसी को मूर्ख समझ रहे हैं इसका मतलब आप उसका मजाक उड़ा रहे हैं, तो उसको मॉकिंग बोलेंगे। यानी कि टॉटिंग, जीरिंग, डेसरिव या फिर स्कॉर्नफुल इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप देख सकते हैं कि ये बंदा क्या कर रहा है, इस लड़के का मजाक उड़ा रहा है, हंसी उड़ा रहा है, ठीक है।
अगला वर्ड है फ्लैटरिंग। फ्लैटरिंग की बात करें तो एक एडजेक्टिव है। फ्लैटरिंग यहाँ पे क्या है, एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है making somebody look more attractive, यानी कि किसी का चापलूसी कर देना और उसको क्या कर देना, और या फिर उसको और ज़्यादा अट्रैक्टिव फील करा देना कि वो उसको क्या लगे कि वो और ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। तो चापलूसी सीधा फ्लैटरिंग मतलब होता है चापलूसी करना किसी का। तो इसका सिनोनिम्स की बात करें तो कॉम्प्लीमेंट्री हो जाएगा, फाउनिंग हो जाएगा, एडल्ट्री हो जाएगा या फिर फॉल्सम हो जाएगा, यानी कि ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप देख सकते हैं कि पिक्चर में ये लड़का क्या कर रहा है, इस लड़की का चापलूसी कर रहा है, इसका तारीफ वगैरह कर रहा है, ऐसे ही झूठा तारीफ नहीं कर दिया जाता है ताकि सामने वाला खुश हो जाए। तो फ्लैटरिंग मतलब चापलूसी। नेक्स्ट वर्ड है, देखने से पहले हम लोग होमवर्क की बात कर लेते हैं कि होमवर्क क्या होगा। तो जो भी वर्ड आप यहाँ पर सीख रहे हैं, ठीक है, उससे होम सेंटेंस बनाना है, होमवर्क यही है। तो जो भी वर्ड यहाँ पे सिखाया जा रहा है आप उससे कोशिश कीजिए सेंटेंस बनाने का, और सेंटेंस बनाइएगा तो यहाँ पे हम उसका स्क्रीनशॉट लगा देते हैं, ठीक है। तो ज़रूर आप बनाइएगा, देखते हैं कौन कौन स्टूडेंट बना रहा है। नेक्स्ट वर्ड है ग्लीफुली। ग्लीफुली यहाँ पे एक एडवर्ब है। क्या है, एक एडवर्ब है क्योंकि लास्ट में एल वाई आया है। इसका मीनिंग होता है in a happy way because of something good and you have done or something bad that has happened to somebody else। यानी कि देखिए ग्लीफुली मतलब होता है कि या तो आपके साथ कुछ अच्छा हुआ है तो आप खुश हैं, या फिर आपके साथ पड़ोस वाले के साथ कुछ बुरा हुआ है तब आप खुश हैं, ठीक है। ऐसा होता है कि अगर आपके साथ कुछ बुरा होगा तो आपके पड़ोस वाले क्या करते हैं, उससे खुशी मनाते हैं। ऐसा बहुत सारे लोगों के मन में ऐसा चलता है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। बस आप अपना खुशी सेलिब्रेट कीजिए, दुखों के दूसरे के दुख में अगर आप हेल्प नहीं कर सकते तो उसको इंजॉय भी नहीं करना चाहिए। तो ग्लीफुली क्या हो गया, एक वर्ब हो गया जिसका मीनिंग क्या होता है, प्रसन्नतापूर्वक, जॉयफुली, जॉयली, जॉयसली, मैरिली या हैप्पीली इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे देख सकते हैं ये बंदा क्या कर रहा है, हैप्पीली वापस आ रहा है, यानी कि इसको कुछ मिला होगा या मे बी ये प्रमोट हुआ हो गया होगा अपने जॉब में, ठीक है। अगला वर्ड है रेलिश, जो एक वर्ब है। रेलिश क्या है, एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है to get great pleasure from something, मतलब किसी चीज़ से ज़्यादा खुशी मिलना, ठीक है, उसको रेलिश बोलेंगे, यानी कि स्वाद इसका हिंदी मीनिंग हो सकता है। इंजॉय, सेवर, लव, डिलाइट इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। मतलब कोई काम कर रहा है जिससे आपको बहुत ज़्यादा प्लेजर मिल रहा है। जैसे देख सकते हैं कि लड़की काफ़ी ज़्यादा खुश नजर आ रही है, ठीक है, क्या कर रही है, काफ़ी ज़्यादा खुश नजर आ रही है, इसको रेलिश बोलेंगे। अगला वर्ड है इनइविटेबल। इनइविटेबल की बात करें तो एक एडजेक्टिव है क्योंकि लास्ट में बी एल ई आया है, तो जब भी वर्ड क्लास में बी एल ई देखे वर्ड एडजेक्टिव हो जाता है। इसका मीनिंग होता है अनिवार्य, यानी कि that you can't avoid और प्रिवेंट, मतलब किसी चीज़ को आप अवॉइड नहीं कर सकते, वो काम करना ही करना है, उसको क्या बोलेंगे, इनइविटेबल बोलेंगे, ठीक है। अनअवॉइडेबल, इनएस्केपेबल, सर्टेन या फिर नेसेसरी इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे एग्जाम के टाइम में हमें पढ़ना ही पढ़ना पड़ता है, कैसे भी आप पूरे साल कितना भी इसको अवॉइड कर दे, लेकिन जब एग्जाम का टाइम आता है तो हम सब हर एक बच्चे के मन में डर बैठ जाता है कि कैसे भी पास होना ही होना है, और बेचारा बुक लेकर पढ़ने बैठ जाता है।
अगला वर्ड है रिगेलिंग। रिगेलिंग की बात करें तो एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है to enter somebody's with story, jokes etcetera, to entertain somebody. तो रिगेलिंग मतलब होता है किसी को इंटरटेन कराना, उसको मनोरंजन कराना, कोई स्टोरी सुना के, कोई जोक सुना के, उसको क्या बोला जाता है, रिगेलिंग बोला जाता है। यानी कि एम्यूज, इंटरटेन, फीस्ट या डाइवर्ट इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे आप देखते हैं जो स्टैंड अप कॉमेडियन होते हैं वो बहुत सारे लोगों को क्या करते हैं, इंजॉय कराते हैं, कुछ कुछ हंसाते हैं, अच्छा बात बताते हैं, फनी बात बताते हैं। अगला वर्ड है नेव। नेव की बात करें तो एक एडजेक्टिव है। ये क्या है, एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है not showing enough knowledge, good judgement और experience of life, too willing to believe that people always tell you the truth. देखिए तो नहीं मतलब होता है कि जिस आपके जिसके पास ज़्यादा नॉलेज नहीं है, किसी चीज़ को जज करने का एक्सपीरियंस नहीं है लाइफ में, तो उसको नहीं बोलते, यानी कि अनुभवहीन, जो अनएक्सपीरियंस्ड पर्सन होता है उसको नहीं बोला जाता है, ठीक है। और इसके सिनोनिम्स की बात करें तो इनोसेंट, अनसोफिस्टिकेटेड, गुलीबल या फिर इंजीनियर्स, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो जो कोई नया नया काम कर रहा है, जिसके पास किसी काम का एक्सपीरियंस नहीं है, उसको नहीं बोला जाता है। तो I hope आपको सारे वर्ड क्लियर हो गए होंगे। तो आज के लिए इतना ही। आज का वीडियो यहीं पर समाप्त हुआ। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में। Thanks for watching. जय हिंद।